वाही गुर्जी की फ्रते, तो मेरे डॉक्टर साथी सिनियर, मैं सब्धा दनों तन्वाद करता, डॉक्टर में धर सिनिदा जो जिना ने आज पहली आर, जो मैं पहली आर मीटल टेंड किती, जिना ने मैंनों दो मेंटलिक टाइम देता, सो बहुत सारे डॉक्टर साथी मेरे सिनियर, जिना ने बढ़ियां गल्लां दसियां, ते कहा, कई गल्लां, मैं उना जिकर करदां, जिमें बायोवेस्ट दा, बीर जी ने गल्ल दसिया, विकन्या नों पता है नी, आप्पानू सारे नों पता ही बायोवेस्ट की चीज है, जो पाई, आपान सारे ने बायोवेस्ट दा, जेकर किता, ओधे वेच्च सारे नों पते हिया, कीगी चीज़्यां देतिया, शो बाकी याल करोना दी रही, डाउटर में धरसंग ने दस्या, के करोना दे काल वेच्च बड़ी सेवा किती, मैं दास्दां तो नूं, के मैं ने आ विलेजों पाई करें, नो कोई किसे कसम दी सूर्थ नहीं है, ना दी डेथ बोड़ी जावेगी, ओवचारे करें आगे, ठाकार के बैठके, करोन बला के, मैं आठदास मरीज्यां दा कोई जान बचाई, इन्ना हुया का इन्ना दखने मां जाजकें, वाही गुरुजी का ख आज की सबा के देथ, दक्र शाखर जी सिंग जी, हमारे सेनियर डॉक्तर पेश्ची बर्ली, डॉक्तर संद्या जी एगरवार, डॉक्तर ग्यर वर्मा जी, डॉक्तर कुल्वान सिंग जी, उंगानगर से राजस्पा, डॉक्तर जोजी सिदू, डॉक्तर मेंदर सिंग जी, मन्ज संचालक हमारे, जो बहुत ही अच्छी तरह से अपना करतवे निबा रहे हैं, और सब को बोलने का मौका दिया है, अपने विचार भी रखे हैं, इतने भी आज हमारी यूनियन के मेंबर्स से यहां सबा में आई ह हैं, उन सब का मैं तया दिल से अबार वेक्ट करता हूँ, तो हमारे आज कुछ मुद्धे हैं, सबसे पहला मुद्धा तो यह है कि हमारी कार्यकारणी का राष्ट्य कार्यकारणी का गठन जो है, वो हर दो साल पर किया जाना होता है, लेकिन किसी कारण वह शायद नहीं हो तो आज सिर्फ तीन स्टेट आई हैं, डिल्ली, वो तो आई होई है जब यहीं बैठी है तो, लेकिन बार से पंजाब और राजस्तान दो से ही प्रतिनिदी आई हैं, जहां तक संख्याबल का स्वाल है तो आज सो आदमियों की परमिशम थी आज की सभावी, तो उससे ज़ होता है तब हम दिखाते भी हैं, और दिखाते रहेंगे, संघर्ष करते रहेंगे, लेकिन बड़े अफसोस की बात है कि जहां से हमारे राष्टिया देख्ष हर्याना से डॉक्टर ऐलशी शर्मा वहां से एक भी मेंबर नहीं आया, और उनके उपस्तिती हमें कुछ खल रह करने के गठन करना चाहिए, जो एक्टिव मेंबर्स हैं उनको लेना चाहिए, टाकि हमारी जो यूनियन की मांगे हैं, हमारी जो प्रस्ताव हैं, हमारा जो संघर्ष है, वो अनवरत चलता रहे, लेकिन जब हम सुस्त हो जाते हैं, कभी कुरोना का बाना, कभी नए आने की अनेक तरह के बाने अपने मन से गड़ देते हैं, तो मुझे तो वही पसंद नहीं है, और अगर कुछ लोग बनाना जानते हैं, चाते हैं, तो वो लोग जाने, इसलिए हमेशा से कर्या कारनी का गठन करते समय सबसे पहले इस बात का ख्याल रखा जाना चाहिए, कि हमारे म इसे एक्टिव मेंबर्स कौन हैं, कौन अपना समय निकाल के दे सकता है, जिसको अपने घर के कामों से, अपनी क्लिनिक के काम से फुरसत नहीं है, वो संक्टन को समय नहीं दे पाता, वो संक्टन को मजबूत नहीं कर पाएगा, वो संक्टन के साथ पराने लोगों को, तो क जैसे तीन स्टेट आई हैं, तो हमारे जो सीनियर मेंबर हैं, आपस में विचार उमस्ट करें, कि हमें आके क्या करना है, आज की मीटिंग में कार्यकारनी का गठन कर दें, तो बहुत बढ़िया है, वरना